नमस्कार किसान भाइयों, अन्नदाता सलाहकार यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज अपन बात करेंगे लहसुन में नब्बे दिन की अवस्था पर कौन सा खाद दें एवं कौन सा स्प्रे करें जिससे कि अपन अपना उत्पादन बढ़ा सकें। बहुत सारे किसान भाई कंद बनाने के लिए बहुत सारी दवाइयों का उपयोग करते हैं, बाकी उनका कंद अच्छा नहीं बन पाता है और वह बहुत ज़्यादा मात्रा में लागत लगा देते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हो, यह लहसुन उठी की लहसुन है जो कि अभी इस प्रकार से है। इसमें कुछ छोटे आकार का कंद बनना शुरू हो गया है और इसकी ग्रोथ भी बहुत ही शानदार है। इसमें अभी अपन को जड़ से नब्बे दिन की अवस्था पर जीरो जीरो पचास का उपयोग करने की आवश्यकता है। जीरो जीरो पचास एक नाइट्रोजन मुक्त, फास्फोरस मुक्त खाद है जो कि पोटास की पूर्ति करता है, क्योंकि लाल पोटास का अगर अपन अभी उपयोग करते हैं तो उससे बेहतरीन रिजल्ट अपन को जीरो जीरो पचास का मिलता है, क्योंकि इसमें अभी नई ग्रोथ भी चल रही है। तो इसमें अभी हमें पीजीआर का स्प्रे करने की आवश्यकता है, क्योंकि इसकी हाइट अच्छी है और अब नई ग्रोथ की आवश्यकता नहीं है। जैसा कि आप देख रहे हो, इसमें तीन पत्ती पहले सूख चुकी हैं और अभी इसमें नई पत्तियां आई हुई हैं और जो पत्तियां हैं वो भी बहुत ही स्वस्थ हैं और नई पत्तियां अभी आ रही हैं। तो इसमें अभी अपन पेक्राबुटलाजोल, जो कि सुमिटोमो कंपनी का जीका के नाम से आता है, उसका आठ से दस एम एल पंप अनुसार उपयोग में लेना है, जिससे कि यह ऊपर से नई ग्रोथ रुक सके और नीचे कंद की ओर डाइवर्ट हो सक, हो सके, जिससे कि इस खेत के अंदर से अपन अच्छा उत्पादन ले सकें, क्योंकि अभी तक अपन ने बहुत सारा खर्चा किया है। अब आई है बात उत्पादन लेने की, तो अपन सही समय पर सही दवाई का उपयोग करें जिससे कि अपन अच्छा उत्पादन ले सकें, क्योंकि ग्रोथ भी बहुत ही शानदार है और कंद भी कुछ आकार का बनने लग गया है। तो किसान भाइयों, अगर आपकी लहसुन नब्बे दिन की हो चुकी है तो आप उसमें निम्न उपचार अवश्य करें एवं अधिक जानकारी के लिए अन्नदाता सलाहकार यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर आप अन्य एवं अधिक जानकारी ले सकते हैं। जिन किसान भाइयों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।